जैसा कि आप लोग बिहार एकल्यान चात्रवित्ती 2020 के तहत जो चात्रवित्ती का जो फॉर्म भरा जा रहा है आप लोग भर रहे होंगे और अपना लिस्ट में देखकर आप लोग ऑनलाइन भी कर रहे होंगे लेकिन ऑनलाइन करने के बाद आपको पता है कि एक काम करना है अगर बहुन आपकाम आप नहीं करते हैं तो आपको स्कॉलोशिफ की रासी नहीं मिलेगी तो बिलकुर ध्यान से देखिया कि आकि ओनलाइन से लेकर बेंक डिटेल्स तक अगर एक आप जीरो भी मिस्टेक कर देते हैं थोड़ी सी जोकि आप आप भासान बहु सकते हैं ये में भी नहीं आपाया है ठीक है तो यह चीज आप नहमत करना तो भी आपको बैंक में पैसा आप आएगा तो बिल्कुल पूरी वीडियो ध्यान से देखना है कि आप अपना पैसा अपना हग कैसे ले पाते हैं तो यहां पर देखिए मैं पूरी सब्सक्राइब करके बेल आइकन बजा देना क्योंकि यहां पर आपको अपडेट साड़ा मिल सके कि कब आपका बैंक में पैसा आपका आज आएगा इस पर भी जल्द अपडेट में देजिए अगर बोडेट निकल जागा तो भी आपको पैसा नहीं मिल पाएगा अब यहां पर देखिए कि आपको आगे की प्रोसेस जो भी आप लोग अभी तक किये हो ना ऑनलाइन उनको करना क्या है कि क्लिक here to be application status पर बार बार आके देखते रहना है ठीक है यहां पर यह अगर यहां से आप देखना नहीं चाहते तो यहां पर verify name and account details पर भी आके आप देख सकती हो तो यहां से अगर आप देखेंगे तो जैसे माल दीजिए कि मैंने आपका district यहां पर select कर लिया जो भी आपका district है वो आप select करेंगे और उसके बाद आपको college का name यहां पर डाल दे हो CBAC, Bihar, UP, महाराज्ट, राजरस्थान, MP की सियन बोड का हो चाहे ITZ, NEET या classic से बरहमी का सवाल हो इन सब का जबाब .NET APP पर या फिर कोई भी subject हो physics, chemistry, biology, math, science आपके सभी सवालों के जबाब मिलेंगी आपको .NET पर साथी .NET पर class 9 से बरहमी के बच्चों के लिए चल रही है लेकिन यहां पे देखिए कि आर्ति कुमारी ने इन्होंने form submit कर दिया है और bank detail भी इन्होंने fill कर दिया है लेकिन यहां पे लिख रहा है कि अभी भी verification इनका नहीं हुआ है वो submit किया गया है लेकिन bank का verification जो है वो अभी भी process में है तो इस चीज़ को ध्यान में रखेगा कि bank bank का process जब तक आपका verification पूरा नहीं होगा तब तक आपको जो है scholarship की रासी नहीं मिलेगी अगर verification के time में आपका दिख दिया कि आपका error पाया गया है तो भी आपको scholarship की रासी नहीं मिलेगी और आपको कोई भी bank details change करने का option नहीं मिलेगा तो यहां पर एक चीज़ में बताना चाहूंगा कि आप लोग भूल कर भी gramine bank का मत डालना gramine bank अगर आपका है तो gramine bank में नहीं कोई other bank में आप account खुलबाकर आप जो है यहां पर bank details डालना ऐसा नहीं ग्रामine bank बालो के पैसा नहीं मिलता है लेकिन gramine bank में थोड़ा risk हो जाता है bank verification में कभी कभी error आ जाने की बज account error तो यहां पर इसीच को समझ जाएगा उसके बाद अगर आप लोग online कर लिये हैं तो यह तो करते ही रहना है चेक करते रहना है बार बार कि कहीं आपका यहां पर कुछ verification पूरा हुआ या नहीं हुआ ठीक है यहां पर देखिए शभी का अभी तक verification में ही लगा हुआ हुआ भी यहां पर डाले है ठीक है जो नहीं डाले तो उनका बादी अलग है जो भी यहां पर डाले है उनका देखिए bank verification जो है वो अभी तक पूरा नहीं हुआ है क्योंकि यह last date हो जाएगा तो अब यहां पर धीरे-धीरे सब काम डेर दिया जाएगा उसके बाद आपको एक ची document या आबेदन की जोरत नहीं है यानि आपको किसी भी college से हो या school से हो टीक को कोई भी आ स्कूल में जाकर नहीं देना है बहुत क्या कर रहे है कि आप स्कूल में जाकर application दे रहे हैं सोच रहे हैं कि हो जाएगा तो वह वैसा नहीं करना है बिलकुल नहीं होगा आबेदक का अबेदन महापिद्याले के माध्यम से सुईकृत नहीं किया जाएगा साफ साफ लिका हुआ यहाँ पे ठीक है आपको अपलाई करने के बाद अपना जो भी डूकमेंट है वो आपको अपने पास ही रखने हैं ठीक है किसी भी स्कूल कॉलेज से कोई भी यहाँ पर कॉंटेक् प्राइब जरूर कर लो क्योंकि इस पर मैं बता दूँगा कि कब आपका पैसा आ गया है कांट में नहीं आया है कौन अडिश्टी का आ गया नहीं आया है सब कुछ मैं इस पर अपडेट देता रहूंगा तो स्कुलॉर्शिप की पूरी अपडेट आपको पूरी चाहिए इस चैनल को जरू सब्सक्कार कर लेना मिलते हैं आप से अगले वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो और इस वीडियो को सेर और लाइक करना मत भूलना